Hello students, welcome to total English. Student, जैसा कि आप जानते हैं कि सीबीएसई बोर्ड ने डिक्लेयर कर दिया कि फिफ्टीन जुलाई को रिजल्ट पब्लिश हो जाएगा क्लास टेंथ का। रिजल्ट देखने के लिए वेबसाइट भी जारी किया गया, जो कि इसका ऑफिशियल वेबसाइट है C B S E results dot N I C dot in. लेकिन जैसा कि आए आए दिनों में जैसा कि हमने देखा कि क्लास ट्वेल्व का जब रिजल्ट आया था, उसके बाद आई सी एस ई का रिजल्ट आया था, उससे पहले भी स्टेट बोर्ड के जितने भी रिजल्ट आए थे, ऑफिशियल वेबसाइट में रिजल्ट देखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। क्यों? क्योंकि इतना ट्रैफिक हो जाता है, ट्रैफिक के चलते स्टूडेंट्स अपना रिजल्ट नहीं देख पाते हैं। तो इसके लिए क्या उपाय किया जाए, कैसे हम अपना रिजल्ट्स को देख सकते हैं, इसके लिए मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगा जिसे फॉलो करते ही आप अपने रिजल्ट को डेफिनेटली देख पाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते ही आपको डिटेल्स डालने के लिए ऑप्शन आएगा और फिलहाल तो यहाँ पर लिखा गया है क्योंकि रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर हुआ नहीं है, इसलिए यहाँ लिखा हुआ tenth result will be declared in the afternoon, मतलब दोपहर तक रिजल्ट आ जाएगा और सिर्फ ट्वेल्थ का रिजल्ट देखने का ऑप्शन आ रहा है। तो इसी प्रकार यहाँ पर टेंथ का रिजल्ट देखने का ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन नाइन्टी परसेंट चांस है कि ये वेबसाइट क्रैश हो जाएगा और सर्वर के चलते ये खुल नहीं पाएगा। तब हम क्या करें, दूसरे वेबसाइट पर हम चेक कर सकते हैं। कुछ वेबसाइट्स के बारे में आपको बताता हूँ। एक वेबसाइट है बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है exam results dot net. Exam results dot net, जी हाँ, इस पर भी आप देख सकते हैं पूरे इंडिया भर के रिजल्ट को इसमें दिखाया जाता है। आ, इसमें क्या है कि आपको ऑप्शन दिया गया रहेगा, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है सीबीएसई पे आपको क्लिक करना है। सीबीएसई के पर क्लिक करते ही क्लिक करते ही आपके सामने दो ऑप्शंस आ जाएंगे, एक क्लास टेंथ का लिंक रहेगा और एक क्लास ट्वेल्थ का लिंक रहेगा। तो फिलहाल आपको क्लास टेंथ का लिंक टच करना है। अभी क्योंकि रिजल्ट आया नहीं है इसलिए टेंथ के लिंक पर क्लिक करने से ये रजिस्टर करने का एक फॉर्म आ रहा है। आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें डालिए और आपको जैसे रिजल्ट आएगा तो अपडेट मिल जाएगा कि रिजल्ट आया है और आप अपना रिजल्ट देख पाएंगे। और रिजल्ट आने के बाद क्या क्या ऑप्शन है, देखिए रिजल्ट के आने के बाद क्या होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर क्लास ट्वेल्व का खोला हुआ है, उसी प्रकार क्लास टेन का भी खुल जाएगा। यहाँ पर टेन के जगह पर ट्वेल्व लिखा हुआ रहेगा वो लिंक पर टच करने से। और आपको अपना roll number, name, mobile number, email, city, preferred course, कौन सा कोर्स है, डालने के बाद गेट रिजल्ट पर क्लिक करना है, आपका रिजल्ट मिल जाएगा। बाई चांस अगर इसमें भी सर्वर बहुत ज़्यादा क्रैश हो, हो रहा हो तब हम क्या करेंगे, दूसरा ऑप्शन, अगला ऑप्शन क्या करेंगे तो उसे भी मैं बताता हूँ। गवर्नमेंट का द्वारा निकाला गया एक ऐप है जिसका नाम है उमंग ऐप। उमंग ऐप को आपको करना है प्ले स्टोर से डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ पर जो सर्च का ऑप्शन है वहाँ पर आपको यहाँ पर डालना है सीबीएसई, या तो वो सीबीएसई डाल सकते हैं या फिर अगर सीबीएसई नहीं डालना है तो यहाँ पर जो ऑप्शन आ रहा है C B S E results are out, आप इस लिंक को भी टच करेंगे अगर तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं। फ़िलहाल यहाँ पर दिया गया है कि क्लास ट्वेल्व का रिजल्ट है, लेकिन इस पर क्लिक करने के बाद आपको टेंथ और ट्वेल्थ दोनों का रिजल्ट दिखाएगा। कैसे, मैं आपको बताता हूँ।
उस लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, टेंथ, ट्वेल्थ और जेई। तो आपको टेंथ और ट्वेल्थ वाले पे लिंक पे क्लिक करना है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ऑप्शंस आ जाएंगे। इसमें टेंथ और ट्वेल्थ ऑप्शन है, school locator, exam centre locator और रिजल्ट। तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। देखिए टेंथ का फ़िलहाल रिजल्ट दिखा रहा है, ये 2019 का है। यहाँ पर 19 का जगह पे आ जाएगा 20, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद यहाँ पर फिल हो जाएगा खुद ब खुद। तो 20 आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको करना कुछ नहीं, यहाँ टेंथ सेलेक्ट करना, टेंथ सेलेक्ट किया हुआ है, यहाँ पे खुद 20 आ जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना रोल नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, फिर उसके बाद एडमिट कार्ड आईडी डालना है। एडमिट कार्ड आईडी डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। ये तो हो गया इसमें। और अगर मान लीजिए सर्वर, क्योंकि क्लास टेंथ के स्टूडेंट का संख्या बहुत ही ज़्यादा अधिक है, पूरे इंडिया लेवल के सारे जगह से स्टूडेंट अप्लाई करते हैं, फॉर्म भरते हैं। अगर मान लीजिए इसमें भी आपको प्रॉब्लम रहा तो भी मैं एक ऑप्शन बताता हूँ, उसमें आप देख पाएंगे। ये, ये मेथड आपको, इस मेथड से आप रिजल्ट बिल्कुल देख पाएंगे। आपको करना कुछ नहीं है। सपोज़ कि आपका रोल नंबर है फॉर एग्जांपल 1 2 3 4 5 6 7 और एडमिट कार्ड आईडी है डी थ्री फोर फाइव फाइव सिक्स। ये बस एक एग्जांपल के तौर में बता रहा हूँ, आपका कुछ अलग हो सकता है। तो आपको करना क्या है, पहले C B S E ten type करना है, उसके बाद स्पेस देना है, फिर आपको अपना रोल नंबर टाइप करना है, फिर स्पेस देना है, फिर आपको एडमिट कार्ड आईडी टाइप करना है और ये सब टाइप करने के बाद आपको इस नंबर पे सेंड कर देना है। ये CBSE के द्वारा दिया गया है, बिल्कुल ही जेन्युइन है, कोई भी तरह का इसमें डिफ़िकल्टी की बात नहीं है। आप इस नंबर पर अपना डायरेक्टली मैसेज के तौर पे अपना रिजल्ट पा सकते हैं। तो ये तो बेस्ट वे हो जाएगा आपको देखने का। तो, तो ये तो मैंने चार पांच अलग-अलग तरीके बता दिए आपको रिजल्ट देखने के लिए। फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जब थोड़े देर के बाद दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, जब भी, भी आपको ये C B S E result dot N I C dot in को आपको चेक करते रहना है। जब ये वेबसाइट थोड़ा फ्री हो जाएगा, खुलना स्टार्ट हो जाएगा, तो फाइनली आप एक बार जाके बाद में इसे ज़रूर देख लें और डाउनलोड कर लें। यहाँ से मैं आपको प्रेफर करूँगा। लेकिन क्योंकि लेट हो जाता है और खुल नहीं पाता है और सबको बेचैनी हो जाती है कि रिजल्ट किस प्रकार देखा जाए, तो उसके लिए मैंने एक अल्टरनेटिव तीन चार आपको स्टेप बता दिए हैं। आप सब स्टेप में ट्राई कर लें, जिससे भी खुल जाए वो बेहतर है, और नहीं खुलता है तो बाद में आपको यहाँ से तो मिलना ही मिलना है। तो उम्मीद है आपको ये इन्फॉर्मेशन मददगार आपके लिए रहा होगा। और English के बाकी टॉपिक्स को पढ़ने के लिए, स्पोकन को सीखने के लिए और ग्रामर को मजबूत करने के लिए आप मेरे चैनल total English को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस रिजल्ट को अच्छे से देख पाएँ। All the best for your result. Thank you so much.